राश्टिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिशत के केंद्रिये शैक्षिक प्राध्योगी की संस्थान दोरा प्रस्तु थे धनी कारिक्रमों की शंखला क्या है हमारे चारों ओर? क्या है हमारे चारों ओर? भूगोल शिक्षण के कारिक्रमों की शंखला के अंतरगत अब प्रस्तु थे उच्चतर माध्यमिक कक्षा के चात्रों हे तु एक वारता वारता का यह कारिक्रम NCERT दोरा प्रकाशित भूगोल की पाठ्थे पुस्तक भारत, लोग और अर्थ विवस्था में संकलित पाठ पर आधारित है वारता का शीर्षक है जनसंख्या का प्रवास अपेक्षाक्रत लंबी अवधी के लिए निवास स्थान में परिवर्तन को प्रवास कहा जाता है स्थानी ये गदशीलता, कम समय के लिए स्थान परिवर्तन या अनेक स्थानों पर आना जाना प्रवास नहीं कहलाता है प्रवासी वही है जिसकी गणना अपने जन्म स्थान पर नहीं अपे तो किसी अन्य स्थान पर होती है उद्भव प्रदेश या अभिग्राही प्रदेश के सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक परिवर्तनों का सीधा संबंध जनसंख्या के प्रवास से है लोग बहतर आर्थिक अवसरों, रोजगार और जीवन की बहतर दशाओं की खोज में प्रवास करते हैं लेकिन कुछ अनार्थिक कारक जैसे विवाह, सामाजिक असुरक्षा, राजनीतिक उथल-पुथल, अंतर प्रजातिय संगर्ष, तथा बहतर सामाजिक, सांस्कृतिक और स्वास्ति सुविधाएं भी लोगों को अपने निवास स्थान से खदेर देते हैं, अर्थात छोड ने को बात ये कर देते हैं, इच्छुक प्रवासी को आकर्षन और प्रलोभन देने वाली अभिकराही प्रदेश की दशाएं अपकर्षकारक यानि फुल फैक्टर्स कहलाती हैं, लोग आकर्षित होकर मुंबई, कोलकाता और दिल्ली जैसे महानगरों में जाबसे हैं, क्योंकि महानगरों में उन्हें बेहतर जीवन के अफसर मिल सकते हैं, आर्थिक मंदी वाले प्रदेश में बेरोजगारी की वृत्थी लोगों को अपना निवास्थान छोड़ने पर बात्य करती हैं, इन कारकों को प्रतिकर्ष कारक कहते हैं, इन कारकों में प्रमुख हैं जन संख्या का भारी दबाव, क्रिशक वर्ग की गरीबी और अत्यधिक बेरोजगारी 1991 की जन गणना में केवल कुल जन संख्या के 27.4 प्रतिशत भाग की, यानी 84.8 करोड में 23 करोड प्रवासी के रूप में गणना की गई थी 1981 में प्रवासियों का प्रतिशत 30.6 तथा 1971 में 31.2 था कुल प्रवासी जन संख्या में से 62.1 चार प्रतिशत लोगों का जन्म गणना वाले जिले में ही हुआ था इसे अन्तह जिला यानी राजियांतरी ये प्रवास कहते हैं एक चौथाई से कुछ अधिक 26.05 प्रतिशत लोगों का जन्म उसी राजिय के अन्य जिलों में तथा दसवें भाग से कुछ अधिक 11.82 प्रतिशत लोगों का जन्म देश के अन्य राजियों में हुआ था इस प्रकार दूरी के बढ़ने पर प्रवासियों का अनुपात घट जाता है प्रवास के कारण अंतिम निवास स्थान बदलने वाले व्यक्तियों में से आधे से अधिक लोगों ने विवाह के कारण घर छोड़ा इसी जन गणना वर्ष में 15 प्रतिशत लोगों ने निवास स्थान बदला इसके विपरीत रोजगार के कारण केवल 9 प्रतिशत लोग प्रभावित हुए केवल 2 प्रतिशत लोगों को शिक्षा के कारण प्रवास करना पड़ा लगभग एक तिहाई प्रवासियों ने अन्य अनेक सामाजिक आर्थिक कारणों से अपना अंतिम निवास छोड़ा था कुल आप्रवासियों में से एक चौथाई से कुछ अधिक पुरुष थे जबकि लगभग तीन चौथाई महिलाई थी इस प्रकार विभिन्न लोग विभिन्न कारणों से प्रवास करते हैं तथा पुरुषों और महिलाउं के प्रवास के अनुपात में भिन्नता होती है प्रवास के प्रकार स्थानांतरण की दिशा के आधार पर प्रवास पांच प्रकार का हो सकता है पहला गाव से नगर को, दूसरा नगर से नगर को, तीसरा गाव से गाव को, चौथा नगर से गाव को, पाँचवा अंतरराष्ट्रिय प्रवास कुल प्रवासियों में से 82.3% लोगों का जन्म स्थान गाव होता है, केवल 17.7% प्रवासि ही कस्बों और नगरों में जन्मे थे कुल आप्रवासियों में से लगभग एक तिहाई यानी 29.5% नगरों में आये, जबकि गावों में 70.5% आप्रवासि पहुचे इस संबंध में हमें ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि महिलाएं अपने जन्म स्थान से पती के घर चली जाती है इसलिए कुल आप्रवासियों में लगभग तीन चौथाई एक गाउं से दूसरे गाउं में चले गए केवल पांचवा भाग नगरों से गाउं में गया लगभग 11.7 प्रतिशत एक नगर से दूसरे नगर में गए और बहुत कम लोग नगरों से गाउं में गए दूरी और लिंग के अनुसार ये औसत स्थिति बदल जाती है जब स्थानांतरण की दूरी और प्रवास के जोखिम बढ़ जाते हैं तो आप्रवासन पुरुष प्रधान और नगरों मुख हो जाता है क्या है हमारी चारों और अभी आप सुन रहे थे अमिताब वर्मा के स्वर्म में वार्ता जनसंख्या का प्रवास नर्मान सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्मान एवं प्रसुती वंदना अरिमर्दन